सर, ये property tax क्या होता है और क्या ये पे करना ज़रूरी होता है?
Property tax को आगे मुख्तलिफ पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। अब property tax हमेशा कैश की प्रॉपर्टी पे होता है। कैश की प्रॉपर्टी पे अगर आप कोई प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, अब वो प्रॉपर्टी जो है उसके परचेजर का एक सेपरेट टैक्स होता है और सेलर का एक सेपरेट टैक्स होता है। अब फर्स्ट फेज़ में पहले टैक्स का नाम है कैपिटल वैल्यू टैक्स या सीवीटी। अब कैपिटल वैल्यू टैक्स जो होता है वो कुछ यूँ काम करता है कि जो भी आपने प्रॉपर्टी ख़रीदी, अगर उसका डीसी रेट यानी कि उसका जो प्रिंटेड रेट है, जो एफबीआर रेट है, वो चालीस लाख से नीचे का है, तो आपको उस केस में filer two percent, non filer four percent, ये मैं बात करूँ इस्लामाबाद दारुल हुकूमत की, आपको टैक्स पे करना पड़ता है। ये बनता है आपका कैपिटल वैल्यू टैक्स। उसके बाद सेकंड टैक्स जो होता है वो आपका होता है सेलर पे, यानी प्लॉट बेचने वाले पे। अगर आपने कोई प्रॉपर्टी पाँच साल के अंदर यानी पाँच ख़रीदने के पाँच साल के अंदर अंदर बेच दी तो आपको उस पर सीजीटी पे करना पड़ता है, that is capital gain tax. जितने की भी आपने प्रॉपर्टी खरीदी जो उसका डीसी रेट है, अगर फाइलर हैं तो टू परसेंट, नॉन फाइलर हैं तो फोर परसेंट। फॉर एग्जाम्पल अगर प्लॉट है पच्चीस लाख रुपए का, डीसी रेट है पच्चीस लाख रुपया, तो अगर आप फाइलर हैं तो आपको पचास हज़ार रुपया टैक्स पे करना है अगर आप पाँच साल के अंदर ये प्रॉपर्टी बेचते हैं। अब थर्ड टैक्स एक और चीज़ होती है, that is advance tax. अगर प्रॉपर्टी का डीसी रेट चालीस लाख से ऊपर का है तो आपको उस पर two percent advance tax fix tax है वो पे करना पड़ता है। अगर लेट से जी प्लॉट की वैल्यू है आपकी फॉर एग्जांपल चालीस लाख से ऊपर है, एक करोड़ की वर्थ है, एक करोड़ की वर्थ का प्लॉट का आपको दो lakh tax in any case pay करना होता है, वो बाद में आपके रिटर्न्स में एडजस्ट हो जाता है। तो ये तीन टैक्सेस हैं जो आपको इस्लामाबाद में दारुल हुकूमत की टेरिटरी में प्लॉट के ट्रांसफ़र के वक्त पे करने पड़ते हैं। इसके अलावा सोसाइटी की जो ट्रांसफ़र फीस होती है उसका इस टैक्स से कोई ताल्लुक नहीं होता। इसके अलावा सोसाइटी के जो छोटे मोटे चार्जेस होते हैं जैसे मेंबरशिप फ़ीस होगी, जैसे प्रोसेसिंग फ़ीस होगी, इन चीज़ों का आपके टैक्सेस के साथ कोई लिंक नहीं है। टैक्सेस आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को पे करते हैं और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जो पे किए जाने वाले टैक्सेस हैं, number one capital value tax, number two capital gain tax and number three advance tax. इसके अलावा रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के जो टैक्सेस हैं उसके हवाले से मैं सेपरेट वीडियो बाद में बना दूंगा।